कहानी और उपन्यास में अंतर। कहानी जीवन की किसी एक घटना या प्रसंग पर लिखी जाती है, जबकि उपन्यास संपूर्ण जीवन को लक्ष्य बनाकर लिखा जाता है। कहानी का आकार संक्षिप्त होता है और उपन्यास का आकार विस्तृत होता है। कहानी में जिज्ञासा अधिक होती है और जबकि उपन्यास में जिज्ञासा कम होती है। कहानी में पात्रों की संख्या सीमित होती है और उपन्यास में पात्रों की संख्या अधिक होती है। कहानी एक ही बैठक में पढ़ी जा सकती है, जबकि उपन्यास को पढ़ने में समय लगता है। कहानी का उदाहरण है परीक्षा, जो कि प्रेमचंद जी की रचना है और प्रेमचंद जी का ही रचना है गोदान, जो कि एक उपन्यास है।